नमस्कार दोस्तों, सीटेट लेवल प्रथम और लेवल द्वितीय के लिए हम देख रहे थे हिंदी व्याकरण एवं pedagogy ट्रिक से दोस्तों। आज क्लास नंबर चार रहेगी, जिनके द्वारा आप नोट्स भी अपने प्राप्त कर सकते हैं, हिंदी ग्रामर और pedagogy नोट्स है वो बना सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों। चौथी क्लास में देखेंगे विशेषण। विशेषण के बारे में कंप्लीट अध्ययन करेंगे, बहुत ही शॉर्ट में करेंगे और इतना तरीका बताएंगे जिससे आपका क्वेश्चन है वो गलत ना हो दोस्तों। ट्रिक के द्वारा 30 से 30 अंक, 30 में से 30 अंक है वो आप कैसे प्राप्त कर सकते हैं हिंदी के अंदर, चाहे भाषा आपने प्रथम ली हो या भाषा द्वितीय ली हो, वो संपूर्ण जानकारी इस क्लास में रहेगी, इसलिए इस क्लास को मिस मत करना। और प्लेलिस्ट बनी हुई है ctet Hindi grammar and pedagogy के नाम से, जहां से जाकर आप प्रत्येक क्लास अटेंड करते हुए अपने नोट्स है वो बना सकते हैं दोस्तों। एक बार सभी साथी वीडियो को लाइक, शेयर और जो नए साथी जुड़ रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें। और चलते हैं आज की इस क्लास की ओर, बात करेंगे विशेषण के बारे में दोस्तों। सबसे पहले हम यहां पर बात कर लेते हैं कि ये विशेषण होता क्या है। नाम आ गया हमारे सामने विशेषण। विशेषण, विशेषण यानी विशेषता। किसकी विशेषता? कुछ आया समझ में? तो देखिए, संज्ञा एवं सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताने के लिए जिन विकारी शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें विशेषण कहते हैं। संज्ञा और सर्वनाम, कल पढ़ा था सर्वनाम, संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त किए जाने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं ना। तो संज्ञा और सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताने के लिए जो विकारी शब्द हम प्रयोग करते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। समझिए यहां पे नीला आकाश, आकाश कैसा? नीला। विशेषता बताई जा रही है आकाश की कि नीला है। समझिए आप। यहां पे, यहां पे मैं लिख देता हूं कि छोटी लड़की, लड़की कितनी है? छोटी है। तो ये विशेषता हो गई संज्ञा शब्द की। तो इसी को विशेषण कहते हैं दोस्तों। जिसकी विशेषता बताई जाती है उसे विशेष्य कहते हैं। कैसे? जिसकी विशेषता बताई जाती है, जैसे यहां पर लड़की की विशेषता बता रहे हैं तो लड़की यहां पे क्या है हमारे विशेष्य है। यहां पे आकाश हमारे क्या है विशेष्य है।
समझ गए? यदि विशेषण शब्द विशेष्य से पहले प्रयुक्त होता है तो उसे विशेष्य विशेषण कहते हैं। जो विशेषण शब्द है ये विशेष्य से, ये देखिए विशेष्य आपका, इससे पहले ये देखिए विशेषण आ रहा है, पहले आ रहा है ना, तो इसे क्या कहेंगे हम? विशेषण विशेष्य विशेषण कहेंगे। देखिए ये विशेषण आपका, ये विशेष्य, समझ गए। लेकिन अगर ये मानिए कि ऐसा लिखा हुआ होता कि घोड़ा काला, तो क्या बोलते? घोड़ा काला, यानी ये जो आपका काला है, जो विशेषता बताई जा रही है घोड़े की, ये आगे होता, पीछे ना होता, तब क्या बोलते? पीछे है जो पहले आ रहा है तो उसे तो हम बोल रहे हैं विशेषण विशेष्य। अब देखिए अगर आगे आ जाता, यदि विशेषण विशेष्य के बाद में प्रयुक्त होता, देखिए ये विशेषण आपका, सॉरी विशेष्य, और इसके बाद विशेषण, तो इसे विधेय विशेषण कहते हैं। देखिए ये है ना, ये तो आपका विधेय और ये आपका विशेषण, समझ गए? तो सीधा सा है, यहां पर देखिए, यहां पे मैं लिख दूं काला के आगे घोड़ा, इससे तो पहले आ रहा है और इस घोड़ा के बाद आ रहा है। तो अगर इससे बाद विशेषता, कोई संज्ञा या सर्वनाम शब्द है उसके बाद विशेषता बताई जाए ना, तो उसे विधेय कहेंगे। और जो ये विशेषता बताई जा रही है ये तो हमेशा विशेषण ही रहेगी। और अगर जो विशेषता है, जो विशेषण उसके बाद हमारा संज्ञा या सर्वनाम शब्द है, तो उसे हम क्या कहेंगे? विशेष्य। ये विशेष्य, यही चीज थी दोस्तों, आ गया समझ में? अब देखिए विशेषण चार प्रकार के होते हैं, ट्रिक देख लो। सास के पग धो, सा, सा से सार्वनामिक विशेषण, स से संख्यावाचक विशेषण, प से परिणामवाचक विशेषण और ग से गुणवाचक विशेषण। ये रहा आपका, आराम से देखिए। सास के पग धो, सास से सार्वनामिक, स से संख्यावाचक, प से परिणामवाचक और ग से गुणवाचक विशेषण। ये चार प्रकार का विशेषण होता है। और विशेषण कहते किसे हैं, जिसको समझ लिया होगा आपने कि कोई संज्ञा शब्द दिया गया है, कोई सर्व आपका सर्वनाम दिया गया है, अगर उसकी विशेषता बताने के लिए कोई शब्द हम प्रयुक्त करते हैं, जैसे घोड़ा यहाँ पे एक संज्ञा शब्द है और इसकी विशेषता बताने के लिए हमने लगा दिया काला घोड़ा, तो ये काला उस यहाँ पर क्या हो गया आपका विशेषण हो गया। समझ गए यहाँ पे। अब चलिए आज दोस्तों, पहला प्रकार सार्वनामिक विशेषण।
या जिसको हम संकेतवाची विशेषण भी बोल सकते हैं। सार्वनामिक विशेषण या संकेतवाची विशेषण। जब सर्वनाम शब्द किसी संज्ञा के साथ, जब सर्वनाम शब्द है वो किसी संज्ञा के साथ, मतलब संज्ञा के पूर्व उसी संज्ञा के अर्थ में प्रयुक्त होता है, तब उसे सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। दोस्त समझ में आया कुछ? कोई सर्वनाम शब्द है संज्ञा से पहले आए और संज्ञा उसी संज्ञा के अर्थ के लिए आए। देखिए यहां पे वह मोहन पढ़ रहा है, मोहन पढ़ रहा है, मोहन केवल संज्ञा है, वह पढ़ रहा है, यहां पर वह है जो केवल सर्वनाम है, वह मोहन पढ़ रहा है, तो यहां पे देखिए वह मोहन, कुछ आया समझ में? जो यहां पर ये आपके लिए वह प्रयुक्त किया गया, ये किसके लिए किया गया है? मोहन के लिए। तो यहां पे आपका सार्वनामिक विशेषण हो गया। कोई सर्वनाम शब्द अगर संज्ञा से पूर्व प्रयुक्त किया जाए और उसी संज्ञा के अर्थ के लिए उसको प्रयुक्त किया जाए तो वह सर्वनाम शब्द आप उस सर्वनाम शब्द में सार्वनामिक विशेषण होगा। आ गया अच्छी तरह ये तो समझ में। अब देखिए बात यहां पर हम सार्वनामिक विशेषण की कर रहे हैं। सार्वनामिक विशेषण के दो भेद है दोस्तों, एक है मौलिक सार्वनामिक विशेषण, दूसरा है यौगिक सार्वनामिक विशेषण। मौलिक और यौगिक दोस्तों आराम से देखिए, आराम से समझ जाएंगे आप। मौलिक, मौलिक सार्वनामिक विशेषण जिसमें केवल एक ही सर्वनाम मूल रूप में प्रयुक्त होता है एवं बिना रूपांतरण के संज्ञा से पहले आता है। जो हमने ऊपर पढ़ा था ना, वो ही चीज, एक ही सर्वनाम बिना रूपांतरण के संज्ञा से पहले, जैसे वह आदमी जा रहा है, यहां पे जो वह है ना, यहां पर आपका कौन सा है? मौलिक सार्वनामिक विशेषण होगा। कौन व्यक्ति आ रहा है ऐसा भाई, तो भी वहां पर मौलिक सार्वनामिक विशेषण होगा। अब देखिए यौगिक सार्वनामिक विशेषण, जब एक सार्वनामिक विशेषण के साथ संयोजक के रूप में दूसरा सर्वनाम प्रयुक्त हो प्रयुक्त हो जाता है तथा मूल रूप में कुछ परिवर्तित हो, परिवर्तन हो जाता है, उसे यौगिक सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। जब एक सार्वनामिक विशेषण के साथ संयोजक के रूप में दूसरा सर्वनाम प्रयुक्त हो, मूल रूप में कुछ परिवर्तन हो, उसे कहते हैं यौगिक सार्वनामिक। देखिए यही आदमी है जिसने मोहन को पीटा। यही आदमी है, कुछ समझ में आया? नहीं आया। जिसने मोहन को पीटा, ये दूसरा सर्वनाम प्रयुक्त हो रहा है उसी आदमी के लिए। यह यही और जिसने। तो यहां पर जो यही है ना, इसके अंदर होगा आपका यौगिक सार्वनामिक विशेषण। यही वह मोहन है जो कल बाजार गया था। दूसरा उदाहरण बोल रहा हूं मैं। यही वह मोहन है जो कल बाजार गया था। यहां पर देखिए ये ना, वह नीचे लिख दूं मैं। यही वह मोहन है जो कल बाजार, यही और वह, आया समझ में? तो यह होता है यौगिक सार्वनामिक विशेषण, मौलिक और यौगिक। यहां पे आप ले लीजिए स्क्रीनशॉट, शायद ही ऐसी जानकारी कहीं मिले। तो यह था आपका सार्वनामिक विशेषण पहला। दूसरा जो विशेषण है आपका वो है गुणवाची विशेषण। संज्ञा एवं सर्वनाम शब्दों की दशा, उनके गुण एवं स्वभाव को लक्षित करने वाला शब्द गुणवाची विशेषण होता है। संज्ञा और सर्वनाम जो शब्द है उनकी गुण, गुणता के बारे में बताने वाला, गुणवत्ता के बारे में बताने वाला, जो जो देखिए काल से संबंधित हो सकती है, स्थान, आकार, रंग, दशा, गुण, इनसे संबंधित हो सकती है। जैसे देखिए काल से संबंधित शब्दों में प्राचीन, मौसमी, नवीन। हमने सवाई माधोपुर में प्राचीन दुर्ग देखा, कौन सा है? कालवाची गुणवाचक है प्राचीन के अंदर। स्थान से संबंधित बाहर भीतर, ऊंचा नीचा, गहरा आड़ा, तिरछा, लंबा चौड़ा, स्थानी आदि। कुआ बहुत गहरा है, कौवा बहुत गहरा है, तो गहरा स्थान से संबंधित आ गया ना आपका, यह गुणवाची होता है दोस्तों। तीसरा है आकार से संबंधित, चौकोर, नुकीला, चपटा, पेना, गोल, समान, सुडोल। जैसे नुकीली सुई के द्वारा मोइन को घायल किया, नुकीली क्या है? गुणवाची विशेषण प्रयुक्त किया गया, नुकीली सुई। सुई की विशेषता बताई गई है, कैसी सुई? नुकीली सुई। रंग से संबंधित हरा, नीला, पीला।
नीला कपड़ा आकाश में उड़ रहा है, तो नीला क्या बता रहा है? कपड़े की विशेषता। उदाहरण दिया आपके लिए। दशा एवं गुण संबंधी शब्द, रोगी, शवच, थोड़ा ध्यान से देखना इसको। रोगी, शवच, दुबला, पतला, मोटा, भारी, गीला, सूखा, पिघला, गाढ़ा, घना, घनी, तरल, पालतू आदि। ये क्या होंगे आपके? दशा और गुण से संबंधित, दशा और गुण से संबंधित। समझ गए? पिघला हुआ गुड़ लेने गया, मैं पिघला हुआ गुड़ लेने गया था। गुड़ कैसा लेने गए? पिघला हुआ है, मतलब गुड़ की विशेषता पिघला हुआ है। तो ये जो चीजें हमने पांच पढ़ी है, काल, स्थान, आकार, रंग, दशा और गुण, ये आपके गुणवाची विशेषण की विशेषताएं हैं दोस्तों। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां से सीधा एग्जाम के अंदर आपको पूछा जा सकता है। बहुत ही अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए। अब आगे चलिए मित्रों, गुणवाची विशेषण में ही थोड़ी जानकारी और लेते हैं। नाम, नामक, रूपी, संबंधी आदि शब्दों से संग जोड़कर संज्ञा शब्दों से विशेषण बना लिए जाते हैं। जैसे तृष्णा रूपी नदी, तृष्णा के साथ रूपी लगाया तो एक विशेषता हो गई, नदी की विशेषता होगी तृष्णा रूपी विश। जबकि तृष्णा नदी होती तो एक नदी का नाम होता, लेकिन तृष्णा रूपी नदी कि तृष्णा जैसी नदी, मतलब नाम नामक रूपी संबंधी, ये सब किसी के साथ हम जोड़ देते हैं संज्ञा शब्दों के साथ तो विशेषण बन जाता है। विद्यालय संबंधित कागजात संभाल कर रखो, विद्यालय कागजात संभाल कर रखो। अब क्या है? विद्यालय संबंधी कागजात संभाल कर रखो आपको बोला जा रहा है, मतलब यहां पर विद्यालय संबंधित, विद्यालय की विशेषता हो गई। आया समझ में? इसके अलावा सरीका, समान, तुल्य, योग्य आदि शब्दों का प्रयोग करके संज्ञा शब्दों से विशेषण बनाए जाते हैं। जैसे भरत सरीका भाई मिलना कठिन है, भरत की विशेषता बताई जा रही है, भरत सरीका। आप मेरे भ्राता तुल्य हैं, भाई के समान है नहीं, लेकिन खुद के भाई से तुलना करके कह रहा है कि आप मेरे भाई के तुल्य हो। यहां पर भी गुणवाची विशेषण होगा। आगे चलिए दोस्तों, और संज्ञा शब्दों में कारक चिन्हों का प्रयोग करके अथवा शब्दों के मूल रूप में परिवर्तन करके एवं संज्ञा शब्दों में कारक चिन्हों का व्यवहृत करके विशेषण बनाए जाते। कुल मिला के एक बात कह रहा है यहां पे, कि जो संज्ञा शब्द है वहां पर कारक चिन्हों का अगर हम प्रयोग करते हैं तो वहां पर गुणवाची विशेषण हो जाता है। देखिए यहां घर का झगड़ा, घर क्या संज्ञा, लेकिन का लगते ही घर का झगड़ा, घर झगड़ा नहीं, घर का झगड़ा, झगड़े की विशेषता घर का आया समझ। जैसे यहां पे आ जाए राजा की माता, शॉर्ट में हम बोलते हैं राजमाता, लेकिन राजा की माता। जंगली जानवर आ गया, यहां जंगली क्या है, विशेषण है, जानवर की विशेषता बता रहा जंगली कि जंगली है वो जानवर, समझ गए। कभी कभी केवल विशेषणों का प्रयोग होता है और विशेषण लुप्त हो जाता है। विशेषणों में ही विशेष समाया हुआ होता है। जैसे बड़ू ने सच कहा है, यहां पर बड़ू, बड़ू मतलब बड़े आदमियों, बड़े आदमियों की विशेषता बड़ू के द्वारा बताई जा रही है, समझ गए। तो यह था गुणवाची विशेषण। थोड़ा सा कठिन रहता है गुणवाची विशेषण। विशेषण अगर आप पढ़ते हैं तो एकमात्र गुणवाची है जो एग्जाम में कठिन लगता है आपको, तो इसे दोबारा देख लेना बेग जाके। अब चलते हैं तीसरे विशेषण की ओर, संख्यावाचक विशेषण। संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की संख्या का बोध कराने वाला विशेषण संख्यावाचक विशेषण कहलाता है। संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की संख्या का बोध कराने वाला विशेषण, संज्ञा और सर्वनाम शब्द है, उनकी संख्या कितनी है उसका बोध कराने वाला ही संख्यावाची विशेषण है। अब देखिए शब्दों के साथ छोटी संख्या शब्दों में लिखी जाती है, जबकि बड़ी संख्या अंकों में लिखी जाती है। छोटी संख्या आप लिखोगे तो शब्दों में लिखना है, समझ गए। बड़ी लिखनी है आपको तो अंकों में लिखिए। देखिए संवत 2006, तो यहाँ पे 6 है ना, 2006 बड़ी संख्या है तो इसको अंकों में, चार छोटी है तो चार शब्दों में लिख दिया, चार आदमी। अब आगे देखिए संख्यावाचक विशेषण के दो भेद होते हैं, एक निश्चित संख्यावाची जैसे दो दस, एक है निश्चित है हजारों लाखों कहीं कुछ सब। दो आदमी जा रहे थे, आदमी कितने थे, दो आदमियों की विशेषता की दो आदमी थे, एक निश्चित संख्या है कि दो थे। अब आ जाए कि कहीं आदमी जा रहे थे, कहीं कुछ हमें पता नहीं है थे कितने कईयों में, हजार लाख पांच लाख दस लाख कितने थे, एक था पांच था पच्चीस था, कुछ पता नहीं है। तो ये तो अपने आप पता चल जाएगा कि निश्चित संख्यावाची है या अनिश्चित संख्यावाची है, समझ गए। यह है आपका संख्यावाची विशेषण। अगला आता है परिमाणवाची विशेषण।
संज्ञा व सर्वनाम शब्दों की मात्रा, वहां पर तो संज्ञा बताई जा रही थी ना, परिमाणवाची, इसमें मात्रा है। मात्रा को अनुमानतः व्यक्त या प्रयोग करने के लिए जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें परिमाणवाची विशेषण कहते हैं। दो प्रकार का होता है, एक निश्चित परिणामवाचक, एक अनिश्चित परिमाणवाचक। समझ गए आप? अब देखिए यहां पे निश्चित में दो मीटर, दस मीटर, पचास मीटर, दस डिग्री सेल्सियस। अनिश्चित में बहुत कुछ, अल्प, जरा सा, थोड़ा, थोड़ा सा, और, और मतलब मुझे और पढ़ना है, जैसे कितना पढ़ना और, और पढ़ना, पढ़ना है, कितना पढ़ना वो पता नहीं। शब्द, सारा, समूचा, ये ऐसे शब्द हैं जो आपके अनिश्चित है दोस्तों। समझ गए आप? एक एक चीज को पढ़िए। अब आगे देखिए, ये परिणामवाची हो गया आपका। आगे चलते हैं, थोड़ी सी बेहतरीन जानकारी और लेते हैं मित्रों, आगे बढ़कर हम देखिए यहाँ पे दो प्रकार के विशेषण उपभेद के रूप में माने गए हैं, इन्हें प्रधान विशेषण नहीं माना जाता है। चार प्रकार तो सार्वनामिक, गुणवाची, संख्यावाची, परिणामवाची पढ़ लिए, लेकिन दो प्रकार, एक प्रविशेषण और एक क्रिया विशेषण, ये दो और होते हैं जिनके बारे में हमें पढ़ना है दोस्तों। समझे आप? इन दो के बारे में हमें पढ़ना है। अब देखिए इन दो के बारे में हम कैसे पढ़ते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आराम से देखिए। इसे अंतर विशेषण भी कहते हैं। प्रविशेषण मतलब इसे अंतर विशेषण कहते हैं। जब किसी एक शब्द के लिए दो विशेषणों का प्रयोग किया जाता है अथवा कोई शब्द विशेषण की भी विशेषता बताने के लिए प्रयुक्त होता है, उसे प्रविशेषण कहते हैं। यह देखिए आपका है संज्ञा शब्द, उसके लिए ये विशेषण, और इसके लिए और ये विशेषण, ये भी विशेषण और ये भी विशेषण, यानी इसकी विशेषता बता रहा है, इसकी ये विशेषता और बता रहा है, तो इसे प्रविशेषण कहेंगे। राम बहुत अच्छा लड़का, लड़का की विशेषता अच्छा हो गई, लेकिन अच्छा की भी विशेषता बहुत हो गई, तो यहां पे बहुत के अंदर क्या हो गया, प्रविशेषण हो गया दोस्तों। अब देखिए आगे है हमारे क्रिया विशेषण। वे विशेषण जो संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता न बताकर क्रिया की विशेषता बताते हैं। वे सर्वनाम शब्द, वे विशेषण जो संज्ञा और सर्वनाम शब्दों की विशेषता नहीं बताते, क्रिया की विशेषता बताते हैं। और क्रिया की अगर हम बात कर रहे हैं तो हम यहां पर पढ़ेंगे अव्यय के अंदर। देखिए उन्हें क्रिया विशेषण शब्द कहते हैं। क्रिया विशेषण अव्यय स्वरूप होते हैं, अतः इनका अध्ययन की अधिक जानकारी अविकारी शब्द अव्यय के अंदर अगली क्लास के अंदर हम करेंगे दोस्तों। वहां पर आ जाएगा क्रिया विशेषण अव्यय। अव्यय के चार प्रकार होते हैं, वहां पहला ही प्रकार यही होगा दोस्तों।
समझ गए आप? तो ये थी हमारी विशेषण की क्लास, कैसी लगी आपको जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए एक बार साथी। बाकी के क्लासें प्लेलिस्ट के अंदर बनी हुई है, वहां पर जाकर अटेंड कर लीजिए। CTET Hindi grammar and pedagogy. तो सीटेट की तैयारी हम अभी करवा रहे हैं और जो भी साथी सीटेट की तैयारी कर रहा है, जो साथी रीट की तैयारी करके गया है, उनके लिए बहुत आसान है ये एग्जाम, सेम सिलेबस है, कोई दिक्कत नहीं है, तो आप आराम से तैयारी कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर इंस्टाग्राम आईडी दी गई है, जहाँ पर जाकर आप मेरे को मैसेज भी कर सकते हैं। तो ये क्लास आपको कैसी लगी एक बार कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लो जल्दी से। आप सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।